उत्रा खंड में हुए रिस्क्यू का असर बिहार में देखने को मिला उधर टर्नल में फसे मज़ूरों को बाहर निकाला गया इधर एक साथ दिवाली और इद शुरू हो गई हम बात कर रहे हैं भोजपूर के साहार प्रखण के पीहोर गाओं के रहने वाले साबाह अहमद उर्फ सैफ की सैफ पिछले 17 दिनों से उत्र कासी के 8 दिन निर्वित टर्नल में फसे थे इधर एक एक दिन परिवार में 17 साल के बरावर गुजर रहा था जैसे ही फोन के मादब से परिवार वाले को पता लगा कि सभा को टर्नल से बाहर निकाल गया है वैसे ही परिवार की आखों में आसु आ गया और हर लोग की आशी आख खुसियों से भर रही टीवी चैनल पर अपने लाडले को सुरंग से बाहर निकलते देख एक दूसरे से गले मिलक बधाईया देदे करना जारा सुरू हो गया जबकि सभा के पिता, मा और पत्नी के साथ बेटे के आखे तब खुसी से डगमगा गई जब लोग सुबा सभा से फोन पर बाचित किये और वीडियो कॉल पर उनकी तस्वीरे देखे इस खुसी के मौके पर परिवार उनका कहना था कि उनका लाडला सतर दिनों के जंग जीत कर सुरक्षित घर वापस आ रहा है इस से बड़ी खुसी परिवार वालों के लिए कुछ और नहीं हो सकी हमारे घर में एक साथ आज इद और दिवाली होली का उत्समोन आया जा रहा है सभा के पिता ने बताया कि मेरे मैटा आज मौत के मौह से निकल कर आया है उसको दूसरा जीवन आज मिला है मेरे और परिवार के लिए इस से ज़्यादा खुसी का दिन दूसरा और नहीं हो सकता सैफ के पिता मिसमा ने बताया कि हम लोग सुबह से ही टीवी और फोर पर चिपके हुए थे पहले ही हमके जरकारी दे दी गई थी कि आज हमारे लाडले को टरनल से बाहर रेस्क्यू किया जाएगा सुबह से हम लोग में सेब्री से तजार में थे और साम में सुबसा मचार हम लोग को फोर और टीवी के माद्धम से मिला इसके बाद घर में दिवाली और इद भी छोटा हो गया इससे जादा बड़ा कोई और तेवार और पर हमारे लिए नहीं हो सकता टरनल से बाहर निकलने के पर सामा के पुत्र मकरम ने बताया कि पिता जी को आब हम दुवारा इस काम में नहीं जाने देंगे चाहें वो जैसे भी पैसा कमा लेंगे लेकिन अब ऐसे काम हम नहीं कर रहे देंगे वहीं उनकी पत्नी सीवा खातुन ने बताया कि मेरे सोहर पीछले 17 दिनों से टरनल फसे हैं हम लोके लिए एक एक दिन 17 साल के बराबर कट रहा था मेरे लिए इससे ज्यादा और दूसरा 18-19 दिन बहुत तकलीफ किया मेरा दिल दुखा मगर आज हमको बहुत खुशी है कि मेरा बेटा आ रहा है मेरा बेटा का 40 मजदूर मेरे बेटा के साथ है मेरे बेटा से बात होती थी ना तो मेरा बेटा कहता था कि पापा आप गबराइए मत मैं बहुत जल्द आऊंगा और मेरा बेटा है चाली साओर सब एक ही बेटा मेरा है वह की बेटा बैरा जाता है कि टर्नल में बीज दिन फसे रहना किसी का एक रूम में आदमी घबरा जाता है तो चार दिन में अट टर्नल के अंदर बीज दिन तो यही सोच-चुच के मेरा दिल और घबराता था कि भगवान क्या होगा खुदा क्या होगा आगे मगेर देखिया हा आज हमको खुशी मिलने वाली है मेरा गवान कुशी मिलने वाली है 121 मेरे साथ रहे तेम जो है महनत ओप्ल मिला सरकार महां कि 앞에ो कमपञे का यह सारे महनत्कार कर और हुआ है है सबको मैं धन्रुच करता शुप्रिया दा शुपर करता हूं कर नहीं हैं के साथ थी पूरे 41 ए 41 लोग सब लोग निकले उनकी मा की दुआ थी सही सलामत सब लोग निकल बता नहीं सकते हैं बयान नहीं कर सकते हैं कि 16 दिन हम लोग के साथ कैसा गुज़ा क्यासु है यह खुशी क्यासु है झाल कर दो झाल नहीं सकते हैं यह खुशी क्यासु है